जय भोलेनाथ। भोलेनाथ की कृपा सदा आप सभी पर बनी रहे। आज की इस वीडियो में जानिए आश्विन मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाले प्रदोष व्रत के बारे में। इस बार क्योंकि त्रयोदशी तिथि दो दिन तक रहने वाली है, ऐसे में आप दोनों ही दिन में किसी भी दिन प्रदोष व्रत रख सकते हैं, क्योंकि प्रदोष व्रत में जो मुख्य पूजा होती है वो होती है प्रदोष काल के समय, और इस बार दोनों ही दिन प्रदोष काल का समय प्राप्त हो रहा है। तो ऐसे में आज की इस वीडियो में आप जानेंगे बुधवार के दिन यानी 11 अक्टूबर बुधवार को पड़ने वाले बुध प्रदोष व्रत के बारे में, और आप सुनेंगे व्रत की कथा भी। इस बार 11 अक्टूबर बुधवार को बुध प्रदोष और 12 अक्टूबर गुरुवार को गुरु प्रदोष रहने वाला है। त्रयोदशी तिथि प्रारंभ होगी 11 अक्टूबर बुधवार की शाम पाँच बजकर अड़तीस मिनट से और समाप्त होगी 12 अक्टूबर गुरुवार की शाम सात बजकर चौवन मिनट पर। 11 अक्टूबर बुधवार को प्रदोष काल का समय रहेगा शाम पाँच बजकर सोलह मिनट से छह बजकर छियालीस मिनट तक। अगर आपने आज व्रत रखा है तो पाँच बजकर अड़तीस मिनट के बाद से ही आप शाम की पूजा कर सकते हैं। व्रत आपको सुबह से ही रखना होगा, क्योंकि जब प्रदोष काल का समय होता है तो मानते हैं कि उस समय भगवान शिव बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में होते हैं और इस समय की गई पूजा को भगवान शिव बहुत जल्दी स्वीकार कर लेते हैं और आपकी मनोकामनाएं भी पूर्ण करते हैं। आज के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करके साफ स्वच्छ हो सके तो सफ़ेद या हल्के हरे रंग के वस्त्र धारण करने चाहिए। फिर सूर्य देवता को और अपने पितरों को जल अर्पित करके भगवान शिव के सामने बैठकर हाथ में जल और पुष्प लेकर व्रत रखने का संकल्प लेना चाहिए। जो लोग व्रत ना भी रख पाएं, अगर प्रदोष काल के समय पूजा कर लेते हैं तो उन्हें भी व्रत के जितना ही पुण्य की प्राप्ति होती है। तो दिन भर उपवास रखें। सुबह की पूजा आप साधारण तरीके से भी कर सकते हैं। आज के दिन पूरे शिव परिवार की पूजा जरूर करनी चाहिए और बुधवार के दिन या गुरुवार के दिन आपको साबुत हरे मूंग भगवान शिव को, नंदी बैल को अर्पित करने चाहिए। यदि आप घर पर पूजा कर रहे हैं तो आप एक मुट्ठी साबुत हरे मूंग पूजा में रखें और अगले दिन उन्हें किसी भी बैल को आप खिला सकते हैं। दिन भर उपवास रखने के साथ ही मुख्य पूजा शाम के समय जरूर करें। शाम के समय आप स्नान करके साफ वस्त्र धारण करें, मंदिर में गंगा जल छिड़कें और फिर भगवान शिव को गंगा जल या पंचामृत से अभिषेक कराएं। यदि मूर्ति आपके पास है तो मूर्ति का अभिषेक करें और अगर तस्वीर है तो तस्वीर पर आप गंगा जल के छींटे अर्पित करें। शाम की पूजा जहां तक हो सके आसपास शिव मंदिर में जाकर करनी चाहिए। शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। प्रदोष काल के समय यदि एक लोटा गंगा जल भी शिवलिंग पर अर्पित कर दिया जाए तो उसका कई गुना पुण्य प्राप्त होता है और ऐसे भक्तों पर महादेव की कृपा सदा सर्वदा बनी रहती है। शाम के समय धूप दीप जलाएं, भगवान शिव को शमी पत्र, भांग, धतूरा, बेलपत्र आपके पास जो भी हो अर्पित करें। सफ़ेद पुष्प भगवान को अर्पित करें और भगवान को ध्यान रखें कि तुलसी पत्र या हल्दी या फिर कुमकुम अर्पित नहीं किया जाता है। माँ पार्वती जी की पूजा करें, माँ पार्वती को श्रृंगार की सामग्री और सिंदूर आदि अर्पित करें। नंदी बैल की, कार्तिकेय भगवान की और भगवान गणेश जी की पूजा करें। मंत्रों का यानी ओम नमः शिवाय मंत्र जो सबसे शक्तिशाली मंत्र है, सच्चे मन से जाप करें। रुद्राक्ष की माला अगर आपके पास है तो रुद्राक्ष की माला से जाप करें। व्रत की कथा पढ़े सुने, शिव चालीसा का पाठ करें, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। अगर आप शिव मंदिर में जाकर पूजा कर रहे हैं तो ध्यान रखें शिवलिंग की आधी परिक्रमा ही की जाती है, पूरी परिक्रमा कभी भी नहीं करनी चाहिए। सबसे अंत में आरती करें और भोग लगाएं। भोग में चावल की खीर का भोग आप भगवान को अर्पित कर सकते हैं। दूध में शक्कर डालकर उसका भोग भगवान को अर्पित कर सकते हैं। मौसमी फलों का, मिठाइयों का, फलों के रस का, गुड़ का या फिर आप गन्ने के रस का भोग भी भगवान को अर्पित करके उन्हीं को प्रसाद रूप में ग्रहण करके अपना उपवास भी खोल सकते हैं। अब सुनिए pradosh Vrat ki katha. पौराणिक कथा के अनुसार एक बार एक युवक का नया नया विवाह हुआ था। विवाह के बाद जब उसकी पत्नी मायके पहुंची तब वह अपनी पत्नी को लिवाने के लिए अपनी ससुराल पहुंच गया, जहां उसकी खूब खातिरदारी की गई। फिर एक दिन उसने अपनी सास से कहा कि अब उसे घर जाना है। लड़के ने घर जाने के लिए बुधवार का दिन चुना। हालांकि ससुराल वालों ने बुधवार के दिन जाने को लेकर बहुत मना किया, लेकिन उस युवक ने ससुराल वालों की बात को अनसुना कर दिया। अंत में सास ससुर ने भारी मन से अपनी बेटी और दामाद की विदाई कर दी। चलते चलते जैसे ही वे सभी नगर के बाहर पहुंचे कि पत्नी को तेज प्यास लग गई। पति उसके लिए पानी लेने चला गया। जब पति पानी लेकर वापस लौटा तो वहां का नज़ारा देखकर वह हैरान रह गया। उसने देखा कि उसकी पत्नी किसी पराये पुरुष के साथ खड़ी होकर पानी पी रही है और जोर जोर के ठहाके लगा रही है। वह आदमी देखने में बिल्कुल उसी की तरह दिख रहा था, जिसे देखकर वह आश्चर्यचकित हो गया। वह आदमी के पास जाकर झगड़ने लगा। देखते ही देखते वहां भीड़ इकट्ठी हो गई। विवाद बढ़ने के बाद वहां एक सिपाही भी आ गया। झगड़ा निपटाने के लिए उस सिपाही ने उस औरत से पूछा कि तुम्हारा पति इनमें से कौन है? लेकिन दोनों के हमशक्ल होने के कारण औरत भी हैरान रह गई। अपनी पत्नी को चुप देखकर पति भगवान शंकर को याद करने लगा कि उससे बड़ी भारी भूल हो गई, जो ससुराल वालों के कहने पर भी उसने अपनी पत्नी को बुधवार के दिन विदाई करा दी। उसने भगवान शिव से प्रार्थना करते हुए कहा कि हे भोलेनाथ, मुझे इस संकट से बाहर निकाल दीजिए, मैं ऐसी गलती दोबारा कभी नहीं करूंगा। भगवान शिव को उसकी प्रार्थना पर दया आ गई, जिसके बाद दूसरा व्यक्ति देखते ही देखते वहां से गायब हो गया।
जिस दिन यह घटना घटित हुई थी वह दिन बुध प्रदोष व्रत का दिन था और जिस समय उस व्यक्ति ने भगवान शंकर से प्रार्थना की वह प्रदोष काल का समय था। तब से पति पत्नी दोनों ने मिलकर बुध प्रदोष व्रत रखना शुरू कर दिया। इस व्रत के प्रभाव से जल्दी ही उनके घर में पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई और उन दोनों पति पत्नी ने अपने परिवार के साथ मिलकर सभी सुख भोगे। अंत में वे दोनों पति पत्नी अपने परिवार के साथ भगवान शिव के धाम को चले गए। इस प्रकार जो भी व्यक्ति सच्चे मन से बुध प्रदोष व्रत रखकर इस कथा को पढ़ता है या सुनता है, भगवान शिव उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। अब सुनिए शिव चालीसा और भगवान शिव की आरती। दोहा। जय गणेश गिरिजा सुवन, मंगल मूल सुजान, कहत अयोध्या दास तुम, देहु अभय वरदान। जय गिरिजापति दीन दयाला, सदा करत संतन प्रतिपाला। भाल चंद्रमा सोहत नीके, कानन कुंडल नाग फनी के। अंग गौर शिर गंग बहाए, मुंड माल तन क्षार लगाए। वस्त्र खाल बाघंबर सोहे, छवि को देखि नाग मन मोहे। मैना मातु की हवे दुलारी, बाम अंग सोहत छवि न्यारी। कर त्रिशूल सोहत छवि भारी, करत सदा शत्रुन क्षयकारी। नंदी गणेश सोहे तह कैसे, सागर मध्य कमल हैं जैसे। कार्तिक श्याम और गणुराऊ, या छवि को कहीं जात न काऊ। देवन जब ही जाय पुकारा, तब ही दुख प्रभु आप निवारा। किया उपद्रव तारक भारी, देवन सब मिली तुम ही जुहारी। तुरत षडानन आप पठायहु, लव निमेष मह मारि गिरायहु। आप जलंधर असुर संहारा, सुयश तुम्हार विदित संसारा। त्रिपुरासुर सन युद्ध मचाई, सब ही कृपा कर लीन बचाई। किया तपही भगीरथ भारी, पूरब प्रतिज्ञा तासु पुरारी। दानिन मह तुम सम को नाही, सेवक स्तुति करत सदाही। वेद नाम महिमा तव गाई, अकथ अनादि भेद नहीं पाई। प्रकटी उदधि मंथन में ज्वाला, जरत सुरासुर भय विहाला। कि नहीं दया तह करी सहाई, नीलकंठ तब नाम कहाई। पूजन रामचंद्र जब कीन्हा, जीत के लंक विभीषण दीन्हा। सहस कमल में हो रहे धारी, कीन्ह परीक्षा तब ही पुरारी। एक कमल प्रभु राखे जोई, कमल नयन पूजन चह सोई। कठिन भक्ति देखी प्रभु शंकर, भय प्रसन्न दिए इच्छित वर। जय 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 अनंत अविनाशी, करत कृपा सबके घटवासी। दुष्ट सकल नित मोहि सतावे, भ्रमत रहो मोहि चैन न आवे। त्राही त्राही में नाथ पुकारो, ये ही अवसर मोहि आन उबारो। ले त्रिशूल शत्रुन को मारो, संकट से मोहि आन उबारो। मात पिता भ्राता सब होई, संकट में पूछत नहीं कोई। स्वामी एक है आस तुम्हारी, आए हरहु मम संकट भारी। धन निर्धन को देत सदा ही, जो कोई जाचे सो फल पाही। स्तुति के ही विधि करे तुम्हारी, क्षमहु नाथ अब चूक हमारी। शंकर हो संकट के नाशन, मंगल कारण विघ्न विनाशन। योगी यति मुनि ध्यान लगावे, शारद नारद शीश नवावे। नमो नमो जय नमः शिवाय, सुर ब्रह्मादिक पार न पाए। जो यह पाठ करे मन लाई, तापर होत है शंभु सहाई। ऋणिया जो कोई हो अधिकारी, पाठ करे सो पावन हारी। पुत्रहीन कर इच्छा जोई, निश्चय शिव प्रसाद तेहि होई। पंडित त्रयोदशी को लावे, ध्यान पूर्वक होम करावे। त्रयोदशी व्रत करे हमेशा, ताके तन नहीं रहे कलेशा। धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे, शंकर सम्मुख पाठ सुनावे। जन्म जन्म के पाप नसावे, अंत धाम शिवपुर में पावे। कहे अयोध्या दास आस तुम्हारी, जानी सकल दुख हरहु हमारी। नित नेम कर प्रातः ही पाठ करो चालीस, तुम मेरी मनोकामना पूर्ण करो जगदीश। मगसर छठी हेमंत ऋतु, संवत चौसठ जान। स्तुति चालीसा शिव ही पूर्ण कीन कल्याण। अब सुनिए भगवान शिव की आरती।
जय शिव ओमकारा, स्वामी जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा। एकानन चतुरानन पंचानन राजे, स्वामी पंचानन राजे। हंसानन गरुड़ासन, हंसानन गरुड़ासन, वृषवाहन साजे। ओम जय शिव ओमकारा। दो भुज चारु चतुर्भुज, दस भुज अति सोहे, स्वामी दस भुज अति सोहे। त्रिगुण रूप निरखता, त्रिगुण रूप निरखता, त्रिभुवन जन मोहे। ओम जय शिव ओमकारा। अक्षमाला वनमाला रुंडमाला धारी, स्वामी रुंडमाला धारी। चंदन मृग मद सोहे, चंदन मृग मद सोहे, भाले शशिधारी। ओम जय शिव ओमकारा। श्वेतांबर पीतांबर बाघांबर अंगे, स्वामी बाघांबर अंगे। सनकादिक गरुड़ादिक, सनकादिक गरुड़ादिक, भूतादिक संगे। ओम जय शिव ओमकारा। कर के मध्य कमंडल चक्र त्रिशूलधारी, स्वामी चक्र त्रिशूलधारी। सुखकारी दुखहारी, सुखकारी दुखहारी, जग पालनकारी। ओम जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव जानत अविवेका, स्वामी जानत अविवेका। प्रणवाक्षर में शोभित, प्रणवाक्षर में शोभित, ये तीनों एका। ओम जय शिव ओमकारा।
त्रिगुण स्वामी जी की आरती जो कोई नर गावे, स्वामी जो कोई नर गावे। कहत शिवानंद स्वामी, रटत भोलानंद स्वामी, सुख संपत्ति पावे। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा, स्वामी जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव अर्धांगी धारा, ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा। ये थी आज की वीडियो। अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।